नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash yadav। P2P scam दो दिन से आप खूब दबा के चीज़ें सुन रहे हैं, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, और मुझे लगता है बहुत सी चीज़ें आपको क्लियर भी हो गई कि आखिर P2P जो स्कैम हो रहा है वो किस तरीके से हो रहा है, क्योंकि दो दिन में बहुत सारे वीडियो आ गए। आप लोगों ने मेरे पास भी कमेंट कर दिया, सर आप भी एक और डेडिकेटेड वीडियो इस पर बना दीजिए। वैसे मैं ऑलरेडी अपने earn with Rohitash चैनल पर आपको ये वीडियो तीन हफ्ते पहले ही दे चुका था और आप लोगों ने देखा भी है। तो जो लोग नए हैं, जो नए मेरे साथ जुड़े हैं, तो देखिए उनके लिए चलिए मैं एक वीडियो और क्रिएट कर देता हूं। लेकिन या और इस वीडियो से आपको जरा सी भी कोई नॉलेज मिली हो या आपको ये लगा हो कि हाँ वाकई में कुछ इन्फॉर्मेशन थी इसमें, तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसमें थोड़ी सी कंजूसी नहीं चलेगी, इसमें थोड़ा सा कंजूसी हो जाती है, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, थोड़ा हमारा लाइक सब्सक्राइब मोटिवेशन भी बढ़ाइए। देखिए सारा डिटेल में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्यों ऑलरेडी आप इतने वीडियो देख चुके हैं कि वो कैसे हो रहा है वो सबको पता चल गया होगा। हम आगे की बात करते हैं कि आगे हम कैसे बच सकते हैं, क्या बचना संभव है, है तो उसके लिए क्या करना चाहिए, कुछ हम इस पे बात करेंगे, ना कि उस पर वो कैसे हुआ कैसे होता है, वो सारी चीज़ें आपको पहले ही पता चल गई हैं, तो उन पर कोई फायदा नहीं। पहले लेते हैं इंडियन एक्सचेंज पे कि हमें करते वक्त कौन सी सावधानी रखनी चाहिए और हम क्यों सेफ हैं इंडियन एक्सचेंज पर बजाय इंटरनेशनल एक्सचेंज के। तो इंडियन एक्सचेंज पे क्या होता है पहले मैं बताऊं। देखिए इंडियन एक्सचेंज पर जितने भी एक्सचेंज हैं सब बाकायदा टीडीएस काटते हैं। टीडीएस, टीडीएस काटते हैं, इसका मतलब यह है कि आपका रिकॉर्ड बाकायदा एक्सचेंज के पास है, ठीक है, प्लस जो भी आपने ट्रेड किया है तो आप पूरी तरीके से वेरीफाई हो गए, ठीक है। इसी तरीके से जो उनके पास ट्रेडर भी P2P के लिए रजिस्टर्ड होंगे तो उनके साथ भी जो केवाईसी किया जा रहा है वो जैसा केवाईसी आपका हुआ है वैसा ही केवाईसी उनका भी हुआ होगा। इससे क्या है कि कहीं ना कहीं ये कंफर्मेशन हो गया कि उनका भी पैन कार्ड, आधार कार्ड जो भी है, यानी इंडियन एक्सचेंज के पास है, जैसे कि आपका है। तो यहां टीडीएस और केवाईसी दोनों ही कंपलसरी हो गई। टीडीएस तो आपका कटना ही कटना है, तो आपका तो कोई दिक्कत ही नहीं, लेकिन केवाईसी मेन था कि केवाईसी जैसा आपका हुआ है वैसा ही उन ट्रेडर्स का जो आपको P2P करवा रहे हैं। तो यहां इसलिए आप सेफ हो गए कि आप जब भी चाहें आप अपना डाटा इजीली निकाल सकते हैं। लेकिन फिर भी आप कोशिश यही कीजिए कि जितने भी वेरीफाइड हैं, आप देखिए बहुत से लालच वाले वहां मिल जाएंगे, कोई आपको एक बीटीसी, सॉरी एक, अ, यूएसडीटी आपको कोई सतासी रुपए का देगा, कोई अठासी रुपए का देगा, कोई नब्बे रुपए का देगा और कोई पचासी रुपए का देगा। तो इसमें क्या है कि ये डिफरेंस है ना, ये लालच है, इस लालच से आप बचें। यहां मोस्टली आप कोशिश वही करें कि जो वेरीफाइड है एक्सचेंज से, पूरी तरीके से वेरीफाइड है, आप उसी के साथ कोई भी ट्रेड करें। प्लस जब भी आप P2P करते हैं तो वो सामने वाला भी आपसे, जो ट्रेडर है, जो मर्चेंट है, आपसे पैन कार्ड मांगता है। आप भी कोशिश वही कीजिएगा, आप ऐसे इंसान के साथ ट्रेड कीजिए जो आपको पैन कार्ड अवेलेबल करवा रहा है। इससे क्या होगा, आपके पास भी सबूत होगा कि देखिए साहब इस बंदे से मेरा पेमेंट आया है। प्लस बैंक अकाउंट हमेशा वो यूज कीजिए जो आपने एक्सचेंज के साथ रजिस्टर्ड कर रखा है। कम से कम आपके पास ऐसा एक प्रूफ होगा कि हाँ मैंने इस अकाउंट के साथ ही अपने जो ट्रांजैक्शन हुए हैं वो किए हैं। तो यहां पर आपकी एक्सचेंज भी कोई ना कोई मदद जरूर करेगा अगर खुदा न खास्ता कोई दिक्कत आती है तो। वैसे तो इंडियन एक्सचेंज में ऐसी दिक्कत आएगी नहीं और आनी चाहिए भी नहीं, लेकिन फिर भी एक परसेंट मान लेते हैं अगर ऐसी कोई दिक्कत आती है तो आप ऐसा कर सकते हैं, एक्सचेंज भी आपकी मदद करेगा। अगर आपने कोई थर्ड पार्टी एक्सचेंज और सॉरी अकाउंट यूज किया है जो आपने एक्सचेंज के साथ रजिस्टर नहीं किया है तो फिर देखिए आपके साथ प्रॉब्लम साथ आ सकती हैं, वहां एक्सचेंज भी आपकी कोई मदद नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि वो अकाउंट अनदर अकाउंट है, आपका अकाउंट नहीं है। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। वैसे तो देखिए यहां पर मैं आपको वही कहूंगा कि आपका देखिए इंडियन जितने भी एक्सचेंज हैं सब के सब आईएनआर में आपका ट्रेड करवा ही रहे हैं, आईएनआर आपका डिपॉजिट हो रहा है, आपका विड्रॉ हो रहा है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। आप यहाँ P2P की जरूरत ही नहीं है आपको। सीधी सी बात तो ये है कि आप सीधा आईएनआर डिपॉजिट करो और आईएनआर विड्रॉ करो, सीधा सा हिसाब, कोई लफड़ा नहीं बीच का कि साहब P2P का कोई ऐसा कोई लफड़ा होगा जिसमें आपको खाम का अकाउंट फ्रीज वाली दिक्कत आए। तो यहां मैं इसलिए थोड़ा सा इंडियन अकाउंट जितने भी एक्सचेंज हैं उनको सेफ मानता हूं और उन पर आपको ये दिक्कत आनी भी नहीं चाहिए। और यहां पर आप इजीली देखिए, चाहे आप एनईएफटी कीजिए, आईएमपीएस कीजिए, जो मर्जी कीजिए, केवल आप जो यूपीआई हो रहा था वो अभी डिसेबल है, तो मैं भी धीरे धीरे जैसे रेगुलेशंस आएंगे तो मैं भी हो सकता है यूपीआई भी आपका इनेबल हो जाएगा, लेकिन ये भी फैसिलिटी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ इंडियन एक्सचेंज में देखिए कोई दिक्कत इस तरीके से नहीं आती। अब आते हैं इंटरनेशनल एक्सचेंज, सारी भसड़ यही है, जो P2P की जितनी भसड़ है ना सब की सब इंटरनेशनल एक्सचेंज पर ही है। और जितने भी देखिए यहां आपकी मजबूरी भी है, क्योंकि इंटरनेशनल एक्सचेंज जितने भी हैं, जैसे आपका बाइनेंस हो गया, कुकॉइन हो गया, हुबी हो गया, गेट डॉट आई हो गया, जितने भी आपका कॉइन बेस, क्रैकन जो भी हैं, तो ये क्या है इंटरनेशनल, यहां पर आपको यूएसडीटी ही चाहिए। अब यूएसडीटी खरीदने के लिए आप आईएनआर कैसे डिपॉजिट करेंगे, वो संभव नहीं है, आपको कहीं ना कहीं यूएसडीटी ही लेना पड़ेगा। उसके लिए आपको P2P ही एक सहारा बचता है जो आपको मजबूरी है करना। इसी का फायदा उठाते हैं ये थर्ड पार्टी बीच में जो होते हैं, जो आपके ट्रेडर होते हैं, क्योंकि ये जो है आपको यूएसडीटी देते हैं या आपको आईएनआर देते हैं। यही बिचौलिए हैं, क्योंकि एक्सचेंज आपको ऐसा कुछ भी नहीं देता। ये बिचौलिए आपको यूएसडीटी दे रहे हैं और आईएनआर भी दे रहे हैं, जैसा आपको, जैसा आप ट्रेड कर रहे हैं। अगर आप ले रहे हैं तो वो आपको दे रहे हैं, और अगर आप उनको देना चाहते हो तो आपको वो यूएसडीटी दे रहे हैं। तो ये तरीका है इनका करने का।
अब यहीं पर जो घपलेबाजी हो रही है वो आप देख चुके हैं सारी। आप कल से परसों से खूब लगातार आप ये वीडियो देख रहे हैं कि यहां पर क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, तो आपने वो चीज़ें अच्छी तरह समझ ली। नहीं समझी हैं तो आप मेरा earn with Rohitash चैनल पर वीडियो पड़ा हुआ है, आप वो देख लीजिए। मैं इस स्टेप से आगे चलता हूं। यहां पर आप कैसे बच सकते हैं, यहां पर भी वही है। देखिए, जो आप P2P मर्चेंट आप जो सिलेक्ट कर रहे हैं, बाकायदा अगर मैं बाइनेंस की बात करूं तो बाइनेंस पर भी ये चीज बिल्कुल क्लियर कट है कि आप जो है वेरीफाइड जो आपका मर्चेंट है, जो बाइनेंस ने वेरीफाई किया हुआ है, आप उसी के साथ ट्रेड करें। लेकिन यह भी गारंटी नहीं है कि वो फ्रॉड नहीं करेगा, ये कोई गारंटी नहीं है कि वो फ्रॉड नहीं करेगा। लेकिन फिर भी यहां अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके 95% तक चांस ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरा, ये भी जरूर चेक करें कि आप जो सिलेक्ट कर रहे हैं मर्चेंट, उसकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री कैसी है, क्या उसकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में कोई ग्लिच तो नहीं है, मतलब कि वो ज़्यादा पेंडिंग में तो चीज़ें नहीं रखता है, ज़्यादा से ज़्यादा उसने ट्रांजैक्शन क्लियर किए कि नहीं किए, यानी कि हज़ारों में क्लियर किए कि नहीं किए, और विद इन कुछ मिनट सेकंड में वो ट्रांजैक्शन आपके क्लियर करता है या नहीं करता है। तो ये चीज़ें भी आपको चेक करनी पड़ेंगी। लेकिन सबसे पहला स्टेप यहां पर यही होगा कि आप वेरीफाइड ही सिलेक्ट करें, किसी लालच में ना आए कि वो आपको सतासी की चीज़ नब्बे में दे रहा है या आपको इक्यानवे में दे रहा है या आपको और कोई लालच दे रहा है। इस तरीके के मर्चेंट का सिलेक्शन आप ना करें, क्यों, वो आपके साथ कहीं ना कहीं लफड़ा कुछ ना कुछ कर सकता है। तो यहां पर आप इस चीज का जरूर ध्यान रखें। P2P अगर सही मायने में देखा जाए तो ये एक अनऑथराइज ट्रांजैक्शन है जिसकी सरकार की नजर में कोई वैल्यू नहीं है। ये एक अनऑथराइज ट्रांजैक्शन है कि सरकार की नजर में वही ट्रांजैक्शन लीगल होती है जिसमें टीडीएस या आप किसी तरह का कोई टैक्स पे कर रहे हैं। जिस ट्रांजैक्शन पे आप कोई टैक्स पे नहीं कर रहे, कुछ भी नहीं दे रहे सरकार को, वो ट्रांजैक्शन एक तरह सरकार की नजर में इलीगल है। ये आप बैंक टू बैंक में कर रहे हैं वो लीगल है, लेकिन इस तरीके से जो P2P हो रहा है ये सरासर इलीगल है सरकार की नजर में, इसीलिए अकाउंट फ्रीज होते हैं। देखिए, सबसे पहले वही है कि आपका केवाईसी जो एक्सचेंज है वो करता है या नहीं करता है। ये देखिए, आजकल तो करने लगे हैं, नहीं थोड़े दिन पहले तो कोई भी केवाईसी नहीं करता था, सिर्फ ऐसे लॉगिन करो और काम हो गया, तो वहां फ्रॉड के चांस ज्यादा रहते थे। टीडीएस देखिए, कोई भी आपका इंटरनेशनल एक्सचेंज काटता नहीं है, वो मैनुअली आपको सारी चीजें करनी पड़ेंगी, कोई भी आपको इस तरह की डिटेल नहीं देता। बैंक ट्रांसफर आपका अवेलेबल है नहीं कि आप डायरेक्ट सीधा आईएनआर किसी भी अपने ट्रांजैक्शन वो सॉरी एक्सचेंज में आप ट्रांसफर कर सकें, यहां से विड्रॉ कर सकें या वहां डिपॉजिट कर सकें। आईएनआर की ऐसी कोई फैसिलिटी वहां पर नहीं है, तो मजबूरन आपको P2P करना पड़ता है। उसके लिए आपको थोड़ी चीजों का और भी ध्यान रखना पड़ेगा।
अगर मान लीजिए आप P2P करते हैं, ठीक है, और इंटरनेशनल एक्सचेंज पे कर रहे हैं, तो वहां देखिए जो आप बैंक अकाउंट यूज कर रहे हैं, कोशिश कीजिए कि उसमें आप अपना जो निजी फंड है वो उसमें ना रखें। मतलब ये कि आपके और भी कहीं से ट्रांजैक्शन आ रहे होंगे, कहीं से लेन देन हो रहा होगा, उस लेन देन के लिए आप एक अलग अकाउंट खोलें, अलग अकाउंट में वो पैसा रखें। यहां केवल P2P वाला ही ट्रांजैक्शन करें। क्यों? अगर खुदा न खास्ता कोई गड़बड़ होती है, मान लीजिए आपका अकाउंट फ्रीज होता है, तो कम से कम आपका जो दूसरा पैसा है वो तो नहीं फंसेगा। होता क्या है, हम एक ही अकाउंट में सारे ट्रांजैक्शन करते रहते हैं। हमारे जो पर्सनल है वो भी, किसी से लिया है वो भी, P2P किया वो भी, कोई हमने फिक्स डिपॉजिट तोड़ा है वो भी उसी में है। तो इसलिए ऐसे अकाउंट में बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है। मान लीजिए अकाउंट फ्रीज हो गया तो आप उसमें कुछ भी चीज़ विड्रॉ नहीं कर सकते, ये कहकर भी नहीं कर सकते कि ये मेरा वहां से पैसा आया है, कि मैंने एफडी को तोड़वाया है वो पैसा है वो दे दो, आप बिल्कुल नहीं कर सकते। तो इसलिए P2P वाला अकाउंट आप बिल्कुल अलग ही रखिए। कम से कम आपका अगर कुछ खुदा न खास्ता दिक्कत आती है तो दिक्कत केवल उसी अकाउंट में आएगी जिसमें P2P हुआ है, तो आप ऐसा जरूर रखें। और हर एक्सचेंज पे, चाहे वो इंडियन है चाहे इंटरनेशनल एक्सचेंज है, वहां पर आप वेरीफाइड जो आपका ट्रेडर है उसी का यूज करें, बाकी किसी का भी नहीं। लालच आपको बहुत दिया जाएगा, उसमें बिल्कुल भी ऐसा ना करें। अगर संभव हो सके, जैसे हमें यूएसडीटी खरीदना है, एक तो वही है कि हम एक्सचेंज के जरिए ये करते हैं कि भाई वेरीफाइड ट्रेड के जरिए, लेकिन अगर आपका कोई पर्सनल बंदा है जो यही काम करता है, नॉन जिसे कहते हैं, देखिए अननोन के साथ तो हो नहीं सकता, आप जिसको पर्सनली जानते हैं वो बंदा पर्सनली आपको जानता है, आप ऐसे लोगों से भी यूएसडीटी या आईएनआर का लेन देन आप कर सकते हैं। लेकिन ये उसी कंडीशन में हो सकता है जब आपका वो बहुत ही खास बंदा हो, पर्सनल बंदा हो। ऐसे लोगों के साथ भी आप ये P2P वाला काम कर सकते हैं। यहां पर क्या होगा, आप पर्सनली जानते हैं, कोई दिक्कत आती भी है तो आप उसको डायरेक्ट जाके पकड़ सकते हैं कि भाई हमने तेरे साथ ये सब किया था, ये सब क्या है, इसका जवाब दे। लेकिन मैंने कहा ना, खतरा यहां भी है, वो कितना विश्वास वाला है ये आपको परखना पड़ेगा। तो यहां कुछ चीजें यही कॉमन हैं जो आपको बचा सकती हैं। या फिर तरीका वही है कि आप टोटल कैश में काम कीजिए, कैश टू कैश, कैश दिया कैश लिया, और वो चीज संभव है ही नहीं। एक यही तरीका है, और कैश का तो कोई मतलब ही नहीं, ट्रांजैक्शन कहीं ना कहीं आपके बैंक से जरूर होगा। तो इन्हीं कुछ सावधानियों का आप जो है थोड़ा सा पालन कीजिए। बाकी और तो देखिए P2P मैंने कहा ना अनऑथराइज ट्रांजैक्शन ही है, तो आपको ये चीज हमेशा ध्यान में रखनी पड़ेगी। प्लस अगर खुदा न खास्ता आपके साथ कोई दिक्कत आती है अकाउंट फ्रीज वाली या साइबर क्राइम वाली, तो उसके लिए आपको हर ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड भी आपके पास होना चाहिए कि ये पैसा मेरा कहां से आया, किसने दिया, क्यों दिया, आपने क्यों लिया, ये आपके पास जवाब होने चाहिए, तभी आप सेफ एंड सुरक्षित हैं। डरने वाली बात नहीं है, आपके पास जवाब होना चाहिए।
तभी आप कुछ आगे इसमें कर सकते हैं। वैसे मेरे हिसाब से इंडियन एक्सचेंज सेफ हैं, यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? आप आईएनआर में ही लेन देन कर रहे हैं। तो ये था अभी तक का एक थोड़ा क्लैरिफिकेशन वाला, क्योंकि बीच का पार्ट मैंने जानबूझ के नहीं बताया, क्योंकि आप दो दिन से कंटिन्यू देख रहे हैं P2P में स्कैम कैसे हो रहा है। तो मैंने आगे और पीछे की चीजें बताई कि आप कैसे बच सकते हैं, आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो देखिए, मेरी तो कोशिश यही रहती है कि मैं इंडियन एक्सचेंज का ही यूज करूं। आजकल ट्रेडिंग यहां भी हो रही है, थोड़ा कम या ज़्यादा, भाई ये चीज़ें तो चलती रहती हैं, तो वो आप अपने ऊपर भाई आप खुद डिसाइड कर सकते हैं आपको क्या करना है। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।